चलिए आज की वीडियो में the ball poem को देखते हैं, जिसे कंपोज किया है बेल मेरीमैन ने किया है। जानते हैं बॉल पोएम के बारे में क्या लिखा हुआ है तो क्या लिखा है? ए बॉय मतलब एक लड़का जो लॉस मतलब खो देता है, क्या खो देता है? आ बॉल मतलब एक गेंद को खो देता है। वह लड़का क्या हो जाता है? He is very upset, वह बहुत ज़्यादा अपसेट मतलब दुखी हो जाता है। A ball doesn't cost much, जो एक बॉल है ना वो डजेंट मतलब नहीं, कॉस्ट मतलब उसका मूल्य भी ज़्यादा नहीं है। नॉर मतलब ना ही it is difficult और ना ही ये कठिन है, टू बाय मतलब खरीदना और क्या खरीदना, अनदर बॉल, दूसरी गेंद खरीदना उसके लिए भी कठिन नहीं होगा। तो फिर बाय मतलब क्यों, is the boy so upset, लड़का इतना अपसेट क्यों है, इतना दुखी वह क्यों है? तो कह रहे हैं कि जो रीड करें पोएम को और टू सी मतलब देखें या जाने, what the poet जो कवि है, व्हाट मतलब क्या, थिंक मतलब सोचता है, हैज़ बीन लॉस्ट मतलब इस हानि के बारे में कवि क्या सोचता है, और what the boy और जो लड़का है हैज़ टू लर्न बाय उसको क्या करना पड़ेगा, हैज़ टू मतलब पड़ेगा, लर्न मतलब सीखना पड़ेगा, फ्रॉम मतलब से, एक्सपीरियंस से, और काय के एक्सपीरियंस से सीखना पड़ेगा, ऑफ लॉसिंग समथिंग, किसी चीज़ के खोने से उसको, उसका जो एक्सपीरियंस है उससे उसको, उसको सीखना पड़ेगा। चलिए पोएम स्टार्ट करते हैं। तो पोएम में क्या लिखा हुआ है, what is the boy, अब लड़का क्या है। नाउ मतलब क्या होता है, अब, अब लड़का क्या है। हु मतलब जिसने क्या कर दिया है, लॉस्ट मतलब खो दी है, क्या खो दिया है, his ball, जिसने अपनी गेंद को खो दिया है, अब वह लड़का क्या है। What what he do to, what मतलब क्या, ही मतलब है, टू do मतलब करेगा, अब लड़का क्या करेगा जिसने अपनी गेंद को खो दिया है, अब वह किससे प्ले करेगा, कभी यह कहना चाह रहा है। आगे लिखा है आयशा मैंने देखा है, तो आई यहाँ पर जो है वो किसकी लगा है, पोइट की लगा है। तो पोइट कह रहा है कि आयशा मैंने देखा है, इट मतलब उस गेंद को देखा है, गो मतलब जाते हुए देखा है। अब गेंद जो जा रही थी तो वो कैसे गई थी, तो वहाँ पर वो लिखा है मैरी मतलब होता है प्रसन्न और बाउंसिंग मतलब होता है उछलते हुए। जो गेंद कैसे उछलते हुए जा रही थी, प्रसन्न भाव से उछलते हुए जा रही थी। और कहाँ से गई थी, डाउन the street मतलब सड़क से गई थी। और then मतलब फिर वो मैरी ओवर मतलब प्रसन्न भाव से या प्रसन्नता से उछल, उछलते उछलते, देर मतलब वह, इट मतलब गेंद, is in the water, और कहाँ चली जाती है वो, पानी के अंदर चली जाती है प्रशंसा से भाव से। फिर आगे लिखा है no use to say, no use मतलब होता है व्यर्थ होता है, टू से मतलब क्या होता है कहना, मतलब कहना व्यर्थ होगा। और क्या कहना व्यर्थ होगा, oh there are another ball मतलब आपके दूसरी गेंद भी आपके पास है खेलने के लिए। तो कभी यहाँ कहना चाह रहा है कि उससे दूसरी गेंद के बारे में कहना व्यर्थ होगा। और जो एन अल्टीमेट मतलब होता है अत्यधिक, जो सेकिंग ग्रीफ है मतलब हिला देने वाला, ग्रीफ मतलब होता है दुख, हिलाने वाला जो दुख है ना वो क्या कर लेता है, ग्रीफ मतलब जकड़ लेता है। किसको जकड़ लेता है, बॉय को। जो गेंद खोने का जिसको हानि हुई है उसके कारण वो दुख जो है ना लड़के को क्या कर लेता है, जकड़ लेता है। और ही स्टैंड बाय खड़ा रहता है, रिजिड मतलब होता है सख्त या स्थिर खड़ा रहता है, और ट्रेमलिंग मतलब होता है वो कांपते रहता है, और स्टैंडिंग मतलब क्या होता है घूरते रहना, और डाउन मतलब नीचे, मतलब पानी के नीचे वह जो गेंद को देखता, देखता है या घूरता रहता है।
ऑल हिज यंग डेज, उसके जो सारे यंग डेज थे, इनटू the harbour मतलब होता है बंदरगाह को बोलते हैं जो समुद्र के किनारे रहता है। तो जब उसके सारे जो यंग डेज थे इनटू मतलब में चले गए हैं, किसमें चले गए हैं, हार्बोर मतलब उस बंदरगाह में चले गए हैं। उसकी जो बचपन की यादें हैं उस गेंद के साथ जो जुड़ी थी वो उसके पानी में चली जाती हैं। वेयर मतलब जहाँ हिज बॉल वेंट, उसकी जहाँ गेंद गई है उसकी बचपन की यादें भी उसके साथ चली गई हैं। I would not intrude मतलब होता है दखल अंदाजी करना। तो यहाँ पर कभी कह रहा है I would not intrude, मैं क्या नहीं करूँगा, दखल अंदाजी नहीं दूँगा। ऑन हिम मतलब उसके कार में, उसके जो खड़ा हुआ है उसके कार में मैं क्या नहीं दूँगा, दखल अंदाजी नहीं दूँगा। और किस प्रकार की दखल अंदाजी नहीं देगा, तो लिखा है ए डीम, डीम जो होता है टेन सेंट को बोलते हैं, मतलब दस पैसे को बोलते हैं। तो दस पैसे में क्या कर सकते हैं, अनदर बॉल मतलब दूसरी गेंद खरीद सकता है लड़का, मगर वो क्या होगा, is worthless मतलब उसका कोई वर्थ, वर्थलेस होगी, मतलब योग्य नहीं होगा, मूल्य नहीं होगा ना मतलब अब। ही सेंस, उसको सेंस मतलब समझना पड़ेगा। फर्स्ट मतलब पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब होता है जिम्मेदारी, उसको पहली जिम्मेदारी समझना पड़ेगी। क्या जिम्मेदारी समझना पड़ेगी, जो गेंद को, ए, खोने का जो जिम्मेदारी है उसने कैसे खो दी है, लापरवाही करेगा तो उसकी क्या है जिम्मेदारी उसको समझना पड़ेगी। आगे लिखा है इन वर्ल्ड ऑफ पोजीशन, तो उसको ये जिम्मेदारी समझना पड़ेगी। कहाँ समझना पड़ेगी, इन द वर्ल्ड मतलब संसार में, और काय के संसार में, ऑफ पोजीशन मतलब होता है अधिकार के संसार में, उसको अपनी पहली जिम्मेदारी समझना पड़ेगी। अगर वो जिम्मेदारी नहीं रखेगा तो जो प्यूपिल हैं वो क्या कर सकते हैं, बिल टैक मतलब ले सकते हैं, बॉल मतलब उसकी गेंद को ले सकते हैं। और जो बॉल है बिल भी लॉस्ट मतलब खोती रहेगी, ऑलवेज मतलब हमेशा इस तरह से खोती रहेगी। अगर कोई व्यक्ति क्या नहीं करता, रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब जिम्मेदारी नहीं रखता है किसी चीज़ के प्रति, तो इस तरह से कोई व्यक्ति उसकी बॉल को छीन लेगा, या बॉल का मतलब यहाँ पर कोई सामान से है, और या उसकी ऐसी वो बॉल खोती रहेंगे, सामान खोते रहेंगे, लिटिल बॉय मतलब उस लड़के के। आगे देखते हैं तो क्या लिखा है, एंड नो वन बाइस, और नो वन मतलब होता है कोई व्यक्ति इस अधिकार के संसार में क्या कर नहीं कर सकता, नो वन बाय मतलब कोई व्यक्ति खरीद कर नहीं दे सकता, बॉल मतलब गेंद को, बैक मतलब वापस। और जो मनी है इज एक्सटर्नल है, जो मनी है ना वो क्या है, एक्सटर्नल मतलब बाहरी है। आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ है, ही इज लर्निंग, वह क्या करेगा, लर्निंग मतलब सीखेगा, बेल मतलब ठीक ठीक ठाक सीखेगा, बिहाइंड मतलब पीछे, और किसके, हिज डिस्पेरेट मतलब होता है निराश, और आइस मतलब होती है आंखें, जो उसकी निराश आंखें, नम्र आंखें हैं, उसके पीछे से वह अच्छे अच्छी तरह से सीखेगा। द एपिस्टेमोलॉजी मतलब होता है ज्ञान, ऑफ लॉस मतलब हानि का जो ज्ञान है, how to stand up, उसको क्या सीखना पड़ेगा, जो हानि के ज्ञान से क्या सीखना पड़ेगा, how to stand मतलब कैसे खड़े होना है, और नोइंग मतलब जानना पड़ेगा, वॉट मतलब जो, एवरी मैन मतलब प्रत्येक व्यक्ति, मस्ट मतलब चाहिए, वन डे मतलब एक दिन क्या उनको जानना ही चाहिए, नो मतलब जानना ही पड़ता है या जानना ही चाहिए, उस चीज़ को उसको भी लड़के को जानना पड़ेगा। एंड मोस्ट मतलब अधिकतर जो लोग हैं, नो मतलब जानते हैं, मेनी डेज मतलब कई दिनों में जानते हैं, मतलब उनको कई दिन लग जाते हैं जानने के लिए किस तरह से खड़े होने हैं, how to stand मतलब किस तरह से खड़े होना है।